कल्चर पर दूसरा लेक्चर इससे फैले हम बात कर चूकिते इंडस वेली सिविलाइजेशन के बारे में पूरा उसका और थें्ड कल्चर के बारे में इंडस वेली सिविलाइजेशन जोकी प्रोटो हिस्ट्री से बिलोग करता था और 2720 से 1800 PC का वो टाइम पिरिड था आज है हमारा second lecture तो इंडर सेली सिविल याईशन के बाद ancient history में बात करूं तो उसके बाद आता है अल्ली वैदिकेज, लेटर वैदिकेज, महाजन पदास तो इन तीनों के बारे में तो हमारे पास कोई evidence है नहीं मतलब उतना evidence नहीं है कि उस पे lecture बनाए कोई इतना proper evidence भी नहीं है ठीक है तो अब उसके बाद आता है Morian art Morian empire की बात करी जाए तो सबसे पहले इसको start करने से पहले भाई Morian empire के बारे में बात करेंगे तो जो Morian empire था वो कब से कब तक का period था अपना Morian empire जो पीरेट था वो था 321 BC से 321 BC से कब तक का period था 321 से लेकर 180 BC तक का ठीक है ठीक है ठीक है और इसके जो फेमस केंग्स थे वो कौम थे वो थे चंद्रगुप्त मौरे ठीक है चंद्रगुप्त मौरे थे बिंदु सार थे और लिखा नहीं जाता है मुससे प्रॉपर तो मैं पहले ही कह दे रहा हूं बोल ला हूं उस पर सुन लेना और अशोगा थे ठीक है यह टाइम तक नहीं टिक पाते हैं क्योंकि अशोगा ने एक सिस्टम मना दिया था कि जो पावरफुल किंग्स होंगे उनका फ्यूचर जब वो डाइड करेंगे अशोगा जो थे मरे थे 232 वीसी में और फिर इनकी मरने के बाद एक हो गया अपना पॉलिटिकल सेग्मेंटेशन चालो हो गया इसके करण क्या हुआ जो इंडिया है न वो छोटे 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 टुकडों में डिवाइड हो गया यह था अपने मौरियन एंपायर के बारे में एंशन इसकी वीडियो आएंगी अ तो इतना तो हो गया इसके बारे में ठीक है अब बात करते हैं कि इसके स्टार्डिंग ऐसे होगी जो मौरियन एंपायर से न मौरियन एज है यूजली इसे टू के टेग्रीज में डिवाइड करा गया है कौन-कौन सी थोड़ा नहीं चेकल लेते हैं जो मौरियन एज है उस और जिसके कारण हमें इस तुपास मिले हैं ठीक है इस तुपास देखने को मिले हैं ठीक है लिखा नहीं जा रहा है जो बोल ला हूँ वो समझ देना बस और जैनिजम में यक्षा और यक्षिनी ठीक है यक्षा एंड यक्षिनी बताऊंगा पूरा बताऊंगा इन सब के ब ठीक है कोट अट वो आट थी जो किंग खुद बनाता था किंग अपने पैसे खर्च और खुद बनाता था उस urban को कहते हैं कोट ठीक है और एक थी मेरी कौन सी पौहपुलर आट कि अ लोग बनाया करते थे जैसे इसके एक्जामपल देख लेते हैं अब कोट आट के एक्जामपल की बात करूं तो पहले से हो गए भाई राजा अपना घर खुदी तो बनाएगा और सबसे घरी बनाएगा अपना पहले से बनाएगा पिलर्स बनाएगा ठीक है और इस्तुपास बहुत सारे इस्तुपास बनाएगा अशोका ने ठीक है और पॉपुलर आट की बात करी जाए तो केवस हो गई अपनी पोडरी हो गई और स्कलप्चर्स हो गई ठीक है जो केव आट है ना भाई वो कोट आट भी हो सकती है हमारी वह दोनों मिलके बना सकते हैं बस एक चीज जी रही कोट आट कौन कौन सी हो गई जो की किंग बनाएगा और पॉपुलर आट वह गई जो की लोग बनाएंगे पॉपुलर आट को एक कौन नाम से जानते थे जिसे कहते हैं फॉक आट ठीक है तो इतना पढ़ लिया हमने इसका इंट्रों के बारे में तो बात करते हैं फिर उपर से मैंने नोट्स वगेरा तो सारे लिख लिए थे बेसिक इंफॉमिशन ये थी इसकी कि मौरें पीरेट कब से स्टार्ट हुआ उसके बारे में बता दिया इसके फेमस किंग्स के बारे में बता दिया और इसके बारे में बता दिया तो अब अपने बात करने जा रहे हैं किसके बारे में notes मैंने लख़ रख्या है सारह पहले ही आलरेडी कियोंकि मेरे समीपने लेता हूं ठीकिन तो यह बता दिया था मैंने कि डो तैपस में पढ़ा है इनिजवके करणीट के और फोक काट जो की लोग बनाते थे यह आठ के लिए किंग जो था वो खुद अपने पैसे खर्चे करता था पहले से स्पिलर्स और स्टूपास के लिए और जो पॉपलर आठ थी वो केस पोर्टरी और स्क्लप्चर्स के बारे में थी ठीक है तो यह पहले से के बारे में पढ और यह चंद्रगुप्त मौर्या ने भी बहुत सारे सूपास बनाए है इसके बारे में ठीक है और जो मौरेन आठ थी वो बहुत बड़ा एंपायर था उससे अगर कंपेरिशन करा जाए तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के आठ के मामले में ठीक है यहाँ पे जो लोग जो बुद्धिसम जैनिसम का important role है art and culture में इसका जो इसका development था वो कौन से tradition में था वो था श्रमाना tradition में कौन से tradition में भाईयो श्रमाना tradition में ठीक है एस्टी लिग दिया मैंने श्रमाना tradition में लोगों का यह मानना था कि वो ब्रामिनिसम को छोड़के इस period में लोग ब्रामिन religion से थोड़ा अलग जा रहे थे कौन से religion को follow कर रहे थे बुद्धिसम और जैनिसम को ठीक है तो अब बात करते हैं इसके geographical extent के बारे में तो एक basic सी बात है भाई जो वहां का ruler होगा मतलब मैं ही मान लो यहां का जो ruler हूँ मैं तो मैं सबसे पहले अपना घर तो बनाऊंगा भ क्योंकि वहां पे चंद्रगुप्त मोरे रह रहे थे और पाटली पुत्रा उस टाइम की capital थी ठीक है चंद्रगुप्त ने अपना पहला palace बनाय था और चंद्रगुप्त नौर्थ वेस्ट एरिया से इंडिया से fight करते हुआ थे और उन्होंने पूरा जीता था किसकी मदद से जीते थे चंद्रगुप्त मोरे कोटल्य के दिमाग की वहाई से जीते थे क्योंकि जो कोटल्य था उसका अपमान हुआ था एक कोट में और कोटल्य को एक ऐसा व्यक्ति चाहिए था जो उसके शाहरे पर खड़ा हो सके और उसको मिल गया उसी टाइम पर चंद्रगुप् जो फिर नौर्थ वेस्ट रीजन से चंदरगुप्त मौर्य पर उसी टाइम पर दोबारह अटेक हुआ और चंदरगुपत मौर्य जो थे वो अटेक जीच चुके थे यह सेलिकल निक्टेटर की मेगसतेनी सैकलीकास निक्टर कौन थे उस टाइम पर उनके कोटS ठीक है अब इसके बारे में पढ़ते हैं सेलेकस निकेटर ने एक बुक लिखी है मेगस्थिनीज जो की इन्फोर्मेशन देती है कि उस टाइम पे जो था वोड अर्गिडेक्चर था ठीक है अब बात करते हैं पहले से इसकी बारे में बता चुका हूं कि जो सबसे पहला पहल साइड से चंद्रगूप्त मौरे पर बट जो मिगस्थिनीज थे वो हार गयते चंद्रगूपत मौरे से और उसके इंडिका में उस और कहा कहा से और सबूत मिले हैं जो फाहन थे वो एक Chinese Judaism थे वो भी बताते हैं फाहन इंडिया कब आये थे गुपता एच के टाइम पर आये थे वो भी mention करते हैं कि इनकी book में वो भी mention, book में नहीं फाहन भी mention करते हैं कि उस time पर वोड़ का जो है और फाहिन गुपता एच में आयो हुए थे ठीक है, अब बात करते हैं, अशोका पिलर्स के बारे में, अशोक ने भाई बहुत सारे पिलर्स बनाये थे, अशोका के ही कारण, जो नैशनल सिंबल है, वो भी अशोका से ही लिया गया है, कहां कहां अशोका ने पिलर बनाये, बुद्धा को अशोका पिलर ते हैं, कहां से कापी थे, एरान और पर्शन से, जो अपने पेंटर से उसके बनाते था, लोग थे, उनको एरान और पर्शन भेजा, और उनसे कहा कि भाई मुझे डिक्टो यह पिलर चाहिए, यह तो मुझे बना के देदो, यह कही लोगों ने क हम्मा चक्र परिवर्तन भी दिया था जब अशोका बुद्धा ने पहली सर्मन ली थी वहाँ पर अशोका ने ये भी दिया हुआ था ठीक है अशोका के सिंबल तीन पार्ट्स में डिवाइड़ थे हाइड स्किल दिखाते हैं वरकर की कि कितने अच्छे तरीके से काम करा है जो यह थे यह तीन टाइप में डिवाइड़ थे शाफ्ट क्या होता है शाफ्ट यह डंडी वाला हिस्सा फिर जो चैपिटल फिर जो उस पर बना हुआ था यह जो उस से ऊपर का हलका सा एरिया का हिस तो पर देखा हूगा अपने lion बना हुआ है, जैसे कि किसी में lion था, किसी में ball था, किसी में horse था और किसी में elephant था और top पे नाम लिखा रहता था अशोका का नाम लिखा हुआ है जो बहूत famous pillar है अशोका का वो अलाबाद pillar है जो की located है अलाबाद में ठीक है और जो कौन-कौन स ये यूस करते थे, या ये यूस करते थे red sandstone का, या तो जो इस्तुपास थे, नाइन इस्तुपास बुल्ट हुए हैं, जहां पर दैत हुई है बुद्धा की, बुद्धा सिधार्त गौतम की, ठीक है, और यह वो नाइन प्लेसे हैं, जहां पर यह पिलर्स हैं, इस्तुपास हैं, सौरी, इस्तुपास क्या होते थे बाई, इस्त आपको एक बॉस के अंदर रखना और एक माउंड बना देना और उसकी तुम लोग परिक्रमा करना ठीक है इससे यह स्थूपास जनरेट हुए यह स्थूपास इसका नाम ऐसे नहीं था इसको पाली में पाली लैंग्वेज में थुपा कहा और थूपास से इसका नाम धीरे ध देरे आगे वाले टाइम में इस्थूपास पड़िया ठीक है तो ऐसे यह स्थूपास बने इस्थूपास में भाई चार में डोर चार एंट्री के गेट होते थे और हरनी का टीचिंग्स वगेरा भी सिखाई गई थी इस टाइम पर लोगों को यही था बुद्धा दम्मा स और फिर माना जाता था जी जो अशोग थे वाई अशोग थे उन्होंने 84,000 स्थूपास मनाए हुए थे सांची स्थूपा बहुत इस्थूपा जो की यूनेसको में है सानात स्थूपा भी था डेव अर्किटेक्चर भी बहुत इमस था एवजय जान्वर्क था चैटन्य व यह दशरात में बनाई थी जो कि ग्रेंट संथे अशोगा के और एंट्री गेट सबका डेकोरेट हुआ होता था फूल पति भाई इस टाइप का एंट्री गेट होता था और यह डेकोरेट वगेरा करा जाता था अच्छे से और जो स्कलप्चर से यक्षा एंड यक्षी के थे यह वो अबजेक्ट है जिनको वर्षिप करा जाता था तीनों रिलीजिन में बुद्धिसम में जैनिसम में और हिंदूस में जो अलियस्ट बक्षी था वो फॉंड कहा हुआ था शिल्पादिकार में और यह एक टमिल टेक्ष्ट है सिमिलरली जो सारे जैन तीर्थंकारस थ बौर्टि में बढ़े जो इनका वो था सिम्बल वगरा वो भी साब पॉलिश्ड थे शारी चीज़ें अशोका मॉरीन एम्पायर में सारी चीज़ें पॉलिष थे बड़िया तरीकें से और जो पॉल्टि थि ग्लॉक्सी पॉलिष हुआ करती थी उस टाइम पे वो बहुत बड़े एरिया में अच्छे से जो पॉलिश थी अच्छा लेवल था उनका मतलब सबसे यूनीक जो लगजरी पोटरी देखी जाई है वह मौरें अंपायर में देखी गई है ठीक है यह था इसके बारे में पूरा इस पर पूरा पढ़ चुके हैं हम इससे पहले इंड सुपास के बारे में पढ़ सकते हैं ठीक है और आटन कल्चर में सुपास के बारे में पढ़ सकते हैं और ये उसके बारे में पढ़ सकते हैं किसके बारे में पिलर्स के बारे में अशोग के पिलर्स जो थे वह बहुत हेमस थे नैशनल सिंबल के बारे में पढ़ सकते हैं कि अशोग ने नेशनल सिंबल्स भी दिया जो मेन रोल था ना वो इन तीनों ही किंग का था कौन कौन से किंग एक तो चंदरगुपत मौर्य थे बिंदुसार थे और अशोगा थे ठीक है यही तीन किंग का मेन रोल था इसके आर्ट एन कल्चर में और जब ना अशोगा की देथ हुई अशोगा की देथ के बाद इसके पूरी वार्ड भी लग गई थी इस पीरेड़ी अशोगा की देथ का वही थी भाई 232 BC में अशोगा की देथ हुई और उस टैम पे पॉलिटिकल सेग्मेंटेशन हुए और इसी के कारण जो इंडिया है वो डिवाइड हो गया इसके बाद मौरियन एंपैर के बाद अपना पोश्ट मौरियन एंपैर था पोश्ट मौरियन एंपैर 200 BC से 380 तक ठीका इस एंपैर के बाद आता है अपना गुपता किंग्डम, गुपता किंग्डम भाई, बहुत खदना किंग्डम था, पूरे गुपता ने, पूरा इंडिया, जो मिट का इंडिया है, वो पूरा इनके राज से समया हुआ था, ठीक है, गुपता किंग्डम में मजा आएगा, आप सब को बढ़ने में भी, तो इस पर करते हैं यह लेक्चर को एंड बाई